नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. आज एक बहुत ही अच्छा सा टिप्स आप लोगों को बोलेंगे। बहुत सारे लोगों को इस टाइप का प्रॉब्लम है। थोड़ी देर पहले भी हमारा पास मैसेज आया है तो हम मैसेज पढ़ रहा था। तो पहले तो हमारा रिक्वेस्ट है, आप लोग फ़ोन मत कीजिए, हमको मैसेज करिए, हम मैसेज का आंसर देंगे। थोड़ा लेट होगा मगर ऐसे आंसर देंगे, व्हाट्सअप कीजिए। अच्छा देखिए, ये जो देख रहा है फाइल, हम लोग अभी जो देख रहा है नॉर्मली ये सी पी आर फाइल है, ए क्यू एस फाइल, ये भी एन पी आर मतलब है Nuendo file, A C P R file, A C S H file मतलब क्रैश हुआ था किसी भी कारण से, cubase एक बार क्रैश हुआ था, इसीलिए इसका सी एस एच फाइल बना हुआ है। ओके, उसके बाद ये है बैकअप फाइल, ये है बैकअप फाइल, ये बैकअप फाइल, फिर एक क्यू एस फाइल, फिर क्रैश फाइल, फिर बैकअप फाइल, ऐसा ऐसा करके रहता है। ठीक है, तो हम लोग देखा है कभी भी प्रोजेक्ट ओपन करने का टाइम पर एरर आ रहा है, प्रोजेक्ट खुल नहीं पा रहा है। ठीक है, जैसे कि अगर हम इसका जैसे ये, ये प्रोजेक्ट इसको हम अगर डबल क्लिक करें तो पर्टिकुलर cubase लोड हो जाएगा। cubase लोड होने का बाद ये प्रोजेक्ट दिखाएगा, पूरा पूरा कंप्लीटली दिखाएगा। जैसे ये अभी देखिए आपका सामने ओपन हो रहा है, ओपन हो गया। कुछ फाइल्स, कुछ इफेक्ट प्लगइन इसके अंदर इंस्टॉल नहीं है, इसीलिए ऐसा बोल रहा है, मगर प्रोजेक्ट का इंफॉर्मेशन सब कुछ सेम है। जो जगह से जो जगह से जो होना चाहिए पर्टिकुलर सब जगह, और बज भी रहा है, बज रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी देखिए हम फाइल को थोड़ा सा चेंज करते हैं। ये जो थर्टीन फोर है इसको हम लोग ओपन करते हैं, ओपन विथ, आप लोग मत कीजिएगा, हम जस्ट दिखाने के लिए इसको ओपन कर रहे हैं। इसके अंदर रहता है इस टाइप का चीज़ रहता है, ये पूरा एक इंफॉर्मेशन रहता है जो cubase का सी पी आर फाइल के अंदर रहता है और उसके हिसाब से एक बैकअप रहता है। तो देखिए वर्जन भी दिया हुआ है, इसका सब कुछ दिया हुआ है। अगर किसी भी कारण से प्रॉब्लम किस लिए होता है हम बोल रहे हैं, जैसे कि सी पी आर फाइल अगर किसी भी कारण से कोरप्ट हो गया, कोरप्ट हो गया मतलब जैसे कि आर आई एफ एफ लिखा हुआ है, डिलीट कर दिया हम, डिलीट करके हम सेव कर दिया, हम जस्ट जानबूझ के किया। ठीक है, इसको मिनिमाइज करता है, फिर इसको खोलता है। अभी क्या आए, आएगा हम लोग देखते हैं। अभी ये आ, कोशिश कर रहा है खोलने का, उसके बाद इनवैलिड प्रोजेक्ट फाइल बोल रहा है। मतलब क्या है, जो cubase सी पी आर फाइल जो आप लोग यूज़ कर रहे हो, किसी भी कारण से अगर वायरस अटैक हुआ है, नहीं तो कोई भी क्रैश का कारण से उसके इंफॉर्मेशन चेंज हो गया, उसके अंदर इंफॉर्मेशन नहीं है तो खोल नहीं पाएगा। समझ गया? प्रॉब्लम यही है आप लोगों का जो पुराना वाला प्रोजेक्ट जो डंप करके आप लोग रखते हो, हार्ड डिस्क के अंदर रखते हो, तो किसी भी कारण से आइदर हो सकता है कुछ वायरस का इफेक्ट का कारण से हुआ है, नहीं तो हो सकते ये भी हो सकता है कोई एक्सटर्नल ड्राइव लेके आप लोग दूसरा कुछ जगह पर गया है कुछ सॉफ्टवेयर लेने के लिए, तो उसका मशीन में लगा है, उस मशीन से वायरस आ गया, नहीं तो कुछ भी एक टाइप का कुछ ऐसा फाइल आ गया जो फाइल आपका cubase प्रोजेक्ट का जो सीपीआर फाइल है, जो जिसके अंदर इंफॉर्मेशन रहता है, इसके अंदर तो जस्ट ओनली इंफॉर्मेशन ही रहता है और तो कुछ नहीं रहता है। क्योंकि देखिए मेन फाइल जो रहता है ऑडियो के अंदर रहता है, मतलब वेब फाइल, एडिट का, एडिट के अंदर एडिट रहता है, उसके बाद बाकी इमेज रहता है, मिक्स डाउन रहता है, तो इस टाइप का अलग अलग करके फोल्डर करके मेन फाइल रहता है। मगर इंफॉर्मेशन कौन सा फाइल कौन सा जगह से चालू हुआ है, जैसे कि पंद्रह नंबर बार से एक गिटार चालू हुआ है, दस नंबर बार से एक पियानो चालू हुआ है, तो इन्फॉर्मेशन इसके अंदर ही रहता है। किसी भी कारण से अगर कोरप्ट हो जाता है तो इस टाइप का एरर दिखाते हैं। तो हम लोगों को क्या करना चाहिए, तो हम लोगों को करना यही चाहिए, जैसे कि इसको हम कैंसिल कर देते हैं, अभी हम इसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद देखिए ओनली जो प्रोजेक्ट में हम गए हैं ओनली सीपीआर और एनपीआर फाइल दिखा रहा है, सीपीआर और एनपीआर दिखा रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, इधर से ऑल टाइप्स करेंगे तो सब कुछ आ गया। अभी सब कुछ जब आ गया है, ये फाइल हम लोगों को खोल नहीं रहा है, ठीक है। तो इसका पैरेलल फाइल बैकअप फाइल कौन सा है, तो ये हम लोगों का मेन फाइल है। तो बैकअप फाइल देखिए हम लोग इसको खोल सकते हैं, ये वाला खोल सकते हैं, एनपीआर मतलब ये वाला एनपीआर फाइल है, तो सेम फाइल है, एनपीआर मतलब Nuendo फाइल है, Nuendo फाइल cubase में ओपन होता है। तो इसको पहले ओपन करके हम लोग देखते हैं, तो इसको एनपीआर को सिलेक्ट करते हैं, ओपन करते हैं, खुल गया, प्रॉब्लम नहीं है। अभी देखिए सीपीआर फाइल जो डैमेज हुआ है, मान लीजिए आपका पास एनपीआर कोई बैकअप नहीं है, सीपीआर फाइल डैमेज हो गया है, तो हम लोग क्या करेंगे, all file type file types करेंगे। उसके बाद देखिए इसका पैरेलल कोई फाइल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जैसे कि ये फाइल हम लोगों का डैमेज हुआ है, उसका साथ साथ हम लोग देख रहे हैं बैकअप में ये क्रैश फाइल है, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये हो सकता है, ये वाला हो सकता है, ये वाला हो सकता है, बैकअप बैकअप फाइल है। और इसका साथ साथ ये भी आप लोगों को मिला मिला लेना चाहिए, जैसे कि ये eight six eight five two K B है, इसका फाइल का साइज है, और ये वाला फाइल थोड़ा इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है इसके अंदर, और ये वाला फाइल और भी ज़्यादा है, तो हो सकता है इसका इन्फॉर्मेशन इसका अंदर इंक्लूडेड है। तो हम लोग क्या करेंगे, नहीं बैकअप को खोलेंगे, ये वाला बैकअप को खोलेंगे, क्रैश फाइल को नहीं, सी एस एच जो फाइल है उसको नहीं, बैकअप को खोलेंगे, ओपन करेंगे, खुल गया। अभी इसको क्या करेंगे, अभी हम लोग इसका सेव एस करके, आप लोग सोच रहे हो जैसे कि इसको अगर हम लोग अंडू कर देंगे, अंडू करके कंट्रोल जेड करके अब फिर से सेव कर देंगे तब खुल जाएगा, ऐसा नहीं है, फिर वो भी हम दिखा रहे हैं, ठीक है, वो भी दिखा रहा है। तो इसको हम लोग सेव एस कर देंगे, सेव एज करके इसका नेम से अगर कर देंगे तो इसमें पर्टिकुलरली ये पूरा बैकअप का फाइल सीपीआर में इंस्टॉल इंस्टॉल नहीं है, इसकी इंफॉर्मेशन उसके अंदर आ जाएगा। तो हम लोग करते हैं, इसको करते हैं, सेव कर दिया, येस कर दिया। अभी जो फाइल हम लोगों का इधर पड़ा पड़ा हुआ है, मतलब जो फाइल अभी ये फाइल को लेकर हम लोग बातचीत कर रहा था, इसको अगर डबल क्लिक करेंगे देखिए ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन इसके अंदर चला गया है। अभी ये दो एम बी का साइज हो गया है, तो इसको देखिए खुल जाएगा, खुल गया, ठीक है। अभी देखिए ये भी इसको दूसरा वाला फाइल दिखाते हैं, ये वाला फाइल जो सीपीआर का फाइल जो है ये वाला देखते हैं, खुल गया, हो गया। अभी इसको चेंज करते हैं, जैसे कि जो हम लोग इस, इसको इसको क्लोज कर देते हैं, आ, फिर से दोबारा ये फाइल को हम लोग राइट क्लिक करके देखिए सेकंड वाला फाइल को कर रहे हैं, ओपन विथ नोटपैड करते हैं और इसको हम लोग इसको डिलीट कर देता है, डिलीट करके इसको सेव कर देता है, हो गया। अभी इसको खोल रहा है, इसको बंद कर दे रहा है, इसको खोल रहा है, देखिए एरर आ गया। अभी आप लोग सोच रहे हो जैसे कि इसको अगर अंडू कर दे, जैसे कि इसको अंडू कर दिया, अभी इसको सेव करते हैं, अभी इसको ओके कर देते हैं, इसको क्लोज कर देते हैं, तो खुल जाना चाहिए। नॉर्मली अंडू कर दिया है, जो अभी इंफॉर्मेशन है इसके अंदर इंफॉर्मेशन सही रहेगा। देखिए फिर भी नहीं खुल रहा है, मतलब उसका जो टेबल है, मतलब उसका जो डेटा टेबल है पूरा खराब हो गया। मतलब इसका कारण से होता है, कोई भी वायरस अगर अटैक करेगा नहीं तो किसी भी कारण से आप लोग नहीं करोगे, हम जानते हैं नॉर्मली कोई कोई बंदा नहीं करता है ऐसा फाइल को राइट क्लिक करके cubase नॉर्मली नोटपैड में ओपन करके आ, ऐसा नहीं करते हैं, हम दिखाने के लिए आ, किया है आप लोगों को। तो इस टाइप का अगर जब हो जाएगा, उसका पैरेलल फाइल जो है, बैकअप वाला फाइल जो है, उसको ओपन करना पड़ेगा। उसको ओपन करके पर्टिकुलर वही फाइल में सेव कर दो, कोई दिक्कत नहीं होगा, हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं है। और, और एक तरीका है, cubase का फाइल Nuendo में भी खुलता है, आ, मतलब Nuendo का, जैसे कि cubase का फाइल है, आप लोग Nuendo इंस्टॉल कर लीजिएगा।
किसी का पास अगर Nuendo नहीं है तो एक ही कंप्यूटर में Nuendo Cubase दो रख सकते हो, प्रॉब्लम Nuendo फोर Cubase 5 रख सकते हो। तो Cubase 5 का अगर फाइल नहीं खुल रहा है, वो फाइल Nuendo में कोशिश करके देख सकते हो वो फाइल खुल रहा है कि नहीं खुल रहा है, क्योंकि C P R file Nuendo में खोलता है और सेम वाइस वर्सा होता है। जैसे कि एन पी आर जो फाइल होता है वो भी Cubase में खोलता है, क्योंकि अभी हम खोल कर दिखाया है। इसको ओपन अगर हम लोग जब करके करने के लिए जाएंगे तो ये सी पी आर है, सी पी आर है, सी पी आर है, सब सी पी आर है, एन पी आर फाइल इधर नहीं है। इसको अगर ऑल करेंगे, नहीं तो ओनली एन पी आर करेंगे तो देखिए एन पी आर फाइल है, तो एन पी आर को सिलेक्ट करेंगे, ओपन करेंगे, खुल जाएगा। Nuendo फाइल, Nuendo से प्रोग्राम किया हुआ है तो ये फाइल खुली है। तो ये एक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक चीज़ है, आ, आप लोग पूरा मेहनत करके पूरा फंस जाता हो। और दूसरा एक पॉइंट है, Cubase में अगर काम कर रहे हो, 5 में काम कर रहे हो, Nuendo 4 में काम कर रहे हो, कोई भी, कोई भी इसमें एक प्रेफरेंस में आप, आप लोग सेव कर दो, ऑटो सेव बोल के एक ऑप्शन होता है जनरल के अंदर, इसमें ऑटो सेव इंटरवल इसको 15 मिनट्स का जगह में थोड़ा सा कम कर दो, क्योंकि तब आप लोग आ, मतलब अलर्ट रहोगे। जैसे कि 10 मिनट हो गया, नहीं तो 5 मिनट हो गया, ऑलरेडी एक ऑटो सेव बैकअप हो गया है, तो वो बैकअप से हम लोग, हम लोगों को मिल सकता है। अगर प्रॉब्लम भी होगा मेन फाइल में, अगर प्रॉब्लम होगा तो बैकअप से हम लोग उठा लेंगे। तो 5 मिनट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मैक्सिमम बैकअप फाइल 10 का जगह पर 50 कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक प्रोजेक्ट अगर बहुत दिन से कर रहा है, एक प्रोजेक्ट अगर बहुत दिन टाइम लग रहा है, तो इसके लिए थोड़ा सा सिक्योरिटी तो आप लोगों को रखना ही पड़ेगा। तो और आ, आप लोगों का जो एक्सटर्नल ड्राइव होगा, और कोई भी, कोई भी अगर ड्राइव जिसमें प्रोजेक्ट बनाते हो, तो प्रोजेक्ट का फाइल फोल्डर जितना सारा है पूरा सब कुछ अलग एक ड्राइव होना चाहिए। मतलब उसका साथ कोई वी एस टी मत रखो, उसका साथ कोई effects प्लगइन बैकअप करके मत रखो, उसमें ओनली प्रोजेक्ट ही रखो। आपका वो फिजिकल ड्राइव भी हो सकता है और एक्सटर्नल ड्राइव भी हो सकता है। तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, आप लोग थोड़ा सा इसको देख लो। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो subscribe my channel, share the video link. आ, ये हमको लगता है बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है। अगर आप लोग इसको थोड़ा सा ध्यान, मतलब, ध्यान में रखते हुए अगर काम करोगे तो कोई कभी भी दिक्कत नहीं होगा, प्रोजेक्ट लेके कभी भी दिक्कत नहीं होगा। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छा लग रहा है subscribe my channel, share the video link.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने music कॉम्पोजिशन का सपना साकार। Download the app now.